है एक तंब अपने बोला थाना समार्टफ़न करेंगे पैसे देंगे आपने बोला था था पहले ले ले अधो अरे लक्षमी दैवी अधो थाक्यू सर अधम अपने सर चेसो बीस में रहते हैं हाई सर ये कामी नीजी है फोर ट्वेंटी चारसो बीस में रहती है ओ लिफ्ट आ गई सर चलिए मेडम आईए चलिए सर फोन करूंगा आराम से जाहिए अब दबादो दबादो उपर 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 जाहिए कुछ तो मिला आप टेंशन मत लेजे मैं जॉबलिस हूँ लेकिन करेक्टर लेस नहीं हूँ रुकिये मैं वॉच्पेन को फोन करता हूँ राम बाबू लिफ्ट बीच में ही रुख गई है हां हार आया वो वैसे आप लड़कों के बारे में क्या सोचती है आप बहुत घबरा कहीं थी सुख लेने वाले या सुख देने वाले मैं कुछ समझा नहीं आप कहना क्या चाते हैं इसमें समझना क्या सुख देने वाला अपनी बीबी को खुश रखता है सुख लेने वाला खुद की खुशी देखता है क्या बात है किसी ने इस लाइन को इतनी क्यूटली लेगा आज तक थांक यू आप तो इन सब चीजों में बहुत ही प्राक्टिकल हैं तो किस तरह का हाजबन चाहिए आपको मुझे खुश रखे और मेरी कमाई पर एश करता रहे और क्या है वैसे राम बाबु भी तताया नहीं जूसे के राम बाबु कहो हो यार थैंक गॉड एक्स्क्यूज मी मैं आप से कुछ कहना चाहता हूं यूर सो क्यूट थैंक्स हम आज तक मेरे बहुत से क्लांट्स ने मुझे ऐसा कहा लेकिन मैंने कभी भरोसा नहीं किया पर आपकी बात सच लग रही है कर दो कर दो कर दो दो झाल कि आपका नाम बताने पर भी नहीं सुन रहा अंदर ही है सर हुँ है कौन है तुम लग नहीं है कि आपका नहीं है विवान टेकर टोन्ट वरी सर कि आपका नहीं है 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 झाल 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 तुला राश्री वालों के लिए आज का दिन बहुत ही शुब है उत्तम सन्योग है आज के दिन वो जो भी कारे करेंगे उसमें उन्हें वो अभी तक सो के नहीं उठाया ओके आंटी हलो दीदी कैसी है आप सब ठीक टतो है ना मैं बिलकुल ठीक हूं वैसे आप क्या कर रही है और क्या करूंगी श्री के पापा खेद पर गए हुए हैं और gelen यहां खा बुआ का फोले बोल तो मैं घर पर नहीं भार गया हूँ मैं बोल चुकियों की घर पर है बात कर ना हेलो बुआ जी कैसी है आप श्री नाम का मेरा एक भतिजा है उसने कहा था मेरे युएश जाने से पहले वो मुझे सी आफ करने आएगा लेकिन पता नहीं वो कहां चला गया कि यहां एक अर्जेंट काम आ गया था कैसा काम रे राद भर लफंगों के साथ गुमना यही है ना तेरा काम सिर्फ सपने देखने वाला दिन में सोता है मेहनत करने वाला रात में सोता है आप तो मेरे बारे में सब जानती हैं बुआ जानती हूँ इसलिए पूछ रही या हैदराबाद जाकर नौकरी करोगे हैदराबाद में वहां तुम्हें किसी को जानता भी नहीं बुआ जी हम कहीं पर भी जाएं हमें जान पहचान बनानी पड़ती है अच्छा तु मेरी बात सुन है पैसे की जरूरत हो तो मुझे फोन करना और कोई हेल्प चाहिए तो कॉल मुणा फिर उश्ला तुम्हा ने बात कर लेतीना मा देख बेटा कंतास के लोग मदद करते हैं काम करने वाले की इज़त करतें और तेरी तरह बेकार बैटने वालों से लोग चिड़ते हैं मैं तुझे इस तरह से नहीं देख सकती अब तुझे वियाशक शंचे था और आज देखो ऐसे बारिश कर रहा है भी एर कि फिर्वल क्यों मनाते हैं कॉलेज छोड़ते हैं इसलिए इसलिए अचनल पर्टी कि अचुलर लाइफ को छोड़ने के लिए और सेंड़ पा्टी क्यू कि किसी को टा-टा बाई-बाई कहने के लिए तो मैं भी इस गाउं क हम एक बात समिन पर खास उती है खास को बखरी खाती है और इंसान तो सब आक दूसरे पर डिपंडेंट है इसलिए मेर काइडिया है आजकल लड़किया अंदेटार्ट से कुछ जाधा यह कमा रही है इसो यह सुदर और स्धारत कमाने वाई लड़ों है कर लाइफ टाइम फुल एश करना है बस अब मार्द हैं तो मैना तो करनी पड़ेगी न अगर हम लोग आज से मैनत करें तो किस एज में करोड़पदी बन पाएंगे 40 प्लस और अभी हमारी एज क्या है 20 प्लस मतलब हम अपनी लाइफ के 20 येर्ज वेस्ट कर देंगे यार लेकिन अगर किसी अमीर बाब की लड़की हमारी लाइफ में आ गई तो क्या होगा सोचा अरे 20 साल वाला काम एक साल के अंदर ही सेट हो जाएगा दोस्तों हां अगर क्यार मिखना अधर कि अखेंच, वाल कीरे बाखना में मुखेंच, कि अची करी भाही है कि अचीया शिए खंच, एक घूना में मगमें तो पूंछ ए कि बाखना यह कुक्छ-मर्थ लेकिन राद को नौ के बाद एंट्री नहीं मिलेगी तो फिर हम लोग गेट कूथ कर आई यह पागल है तो हजार रुपय तो दे सकते हैं ना मैंडम आप तुक रूपय क्यों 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 पूछता है बार-बार रोज वापर अपनी काड़ी पार करते हैं वान ही करने क अरे सुनो सुनो टाइम बरबाद आईये सर आईये गुड मॉनिंग दस रुपया दो अरे इतने अच्छे से पूछ रहा हूं कुछ तो बोल के जा सकता है ना तेरी तो क्या बैर अपाट्मेंट के सारे लोगों को बिना दो इस तरी करके कपड़े देता है क्या लोकर साफ क तो क्या उनके पैसे डॉलर में बदल जाएंगे ठीक है लेकिन जोडी के कितने लेता है एक जोडी के बीस रुपय लेता है इस तरह रगड के बड़ा आपी नहीं बन सकता तू तीस रुपया लिया कर आप तो साक्षात भगवान कर रूप है तो उपर के दस मेरे यह तो इ कायथे मिलरेते मेरी शिकार कायों करने वाला ठोस चेहारा उसने शाहर चाहर ईक्स्टर चाम करने पर पैसे नहीं मांगोंगा मैं एक्स्टर काम की एक्सरा पैमेंड मिलनी चाहिए अगर इतनी प्र वा बताईंदा का मुआ करूंगा अपिक। यह आपको भी दे दिया करूंगा ना तुम राम बाबु हो ना ना मेरे नाम श्री है सीधा मैटम का बतीजा हूं तुम तुम्हारा ही इंतिजार था भाई तुम्हारा ही इंतिजार था एक बिलिट यह पकड़ो चाबियों का गुच्छा लगता है बड़ी जिम्मेदारी तो बह कार्ड की तरह सब मुझ पर ही अधारित है अगर मैं आधा गंटा भी रेस्ट लेलू तो पूरा अपार्टमेंट हिल जाता है अब राम बाब आपका नेचे मुझे बहुत पसंद्द है शाम को मिली जात में इनर्जी ट्रिंक पियेंगे आज कहते हो इनर्जी ट्रिंक पिय तो फिर कैसे पीता हूं ऐसे पीने में कुछ और ही मसा आता है अच्छा राम बाबू ना तुम्हें मेरा एक चोटा सा काम करना होगा इसलिए तो कुत्ते को बिस्किट खिला रहे हो यू आर सो क्यूट राम बाबू को क्या समझाए आपने सवाल से पहले जवाब और काम से पहले पेमेंट लेने वाला है राम बाबू यहां के बारे में कुछ और बताइए इस अपार्टमेंट की लड़कियों की डिटिल्स चाहिए ना आपको मामूली लड़की के बारे में मुझे नहीं जानना है तो फिर रिच लड़की हो तो बताओ मुझे क्या मिलेगा अध् मिस्वोल्ड की तरह केट वॉक करती है दिलाने पर हजार के नोट निकलते हैं जो भी लड़का उससे शादी करेंगा वो एकनम राजा की तरह राच करेंगा हमेशा कैश देने वाली चलती फिरती एटीम मशीन है वह लड़की चाहिए ठीक है मिल जाएगी राम बाबू उस कर दो शेट करना होगा वरना बक्रा हाथ से निकल गया तो सर क्या सोच रहे हैं और कितनी दिर रहां बाबु एक घंड़ा धो गया है और करते ही आने के लिए कोई काफी दोडी ना है कॉस्टी के के वेट करना पड़ेगा बार बार प्रेस कर रहें लिफ्ट में जाना चाहता है और क्या निकल यहां से चल निकल यहां से पागल कंगा भीकारी चल भाग अरे देखो देखो मैडम की गाड़ी आ गई देखो देखो चलो जल्दी से हजार उपे निकालो अभी तू दिये थे ना अरे समझा करो उनके सामने आपकी तारीफ करनी तो पैसे लगेंगे यह ना हर बात में तुमें रिशोर्थी चाहिए रहा हुआ जिए को अधा गुड म मैं बोला था ना स्मार्टफोन करें लिए पैसे दें गे बोला था तो लेले ना प्रेल लक्षमिदेभी आप तांक यू सर बराम अपने आपने सार यह 120 में रहते हैं ऐं यह कामिनी भीजी है कुछ तो मिला आप टेंशन मत लेजे मैं जॉब लेकिन करेक्टर लेस नहीं हूँ रुकिये मैं वॉच्पेंग को फोन करता हूँ राम बाबू लिफ्ट बीच में ही रुख गई है हाँ हाँ रायवू वैसे आप लड़कों के बारे में क्या सोचती है आप बहुत घबरा कहीं थी सुख लेने वाले या सुख देने वाले मैं कुछ समझा नहीं आप कहना क्या चाती है सुख लेने वाला खुद की खुशी देखता है क्या बात है किसी ने इस लाइन को इतनी क्यूटली लेगा आज तक है थैंक यू आप तो इन सब चीजों में बहुत ही प्राक्टिकल हैं तो किस तरह का हैस्बन चाहिए आपको मुझे खुश रखे और मेरी कमाई पर एश करता रहे और क्या है सही लड़की है यार वैसे राम बाबू भी तताय नहीं जासे कि ए राम बाबू कहों यार थैंक गॉड एक्सक्यूज मी मैं आप से कुछ कहना चाहता हूं आपकी बात सच लग रही है करता हूं आपकी बात सब्सक्राइब करता है करता हूं आपकी बात सब्सक्राइब करता है क्या हूं आश्री मुझे ऊपर बुला कर ऐसे क्यों घूम रहे हो एनी प्रॉब्लम ने ने ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे तुमसे कुछ बात शेयर करनी थी अगर तुम्हें पसंद नहीं आया तो कोई बात नहीं है क्या तुम मुझसे आ लव यू कहना चाहते हूं यह यही तुम्हें कहना चाहता था तुम बहुत अच्छी हो एक प्रेमी का की तरहा अपने प्रेमी के दिल में क्या है मैं समझ सकती हूं तुम नहीं लगी तुम नहीं लगी तुम मैं हूं मुझे इतने दिनों से तुम्हारे जैसे का ही इंतिजार था वैसे मेरे बारे में तुम्हें सब कुछ पता है ना ऐसा मस्स समझ ना कि मुझे तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं पता. मैं जानता हूं तुम्हारे दिल बहुत अच्छा है और तुम बहुत अच्छी बिजनिस वुमन भी हो. तो फिर हम दुनों भाग कर शादी कर लें? अरे भागना किस बात का? तुम्हारे जैसी बिजनिस मुमन से शादी होगी, तो मेरे घरवाले ही नहीं, पूरा गाउँ खुश हो जाएगा. हाँ, लेकिन कंपनी के रूल्स के मुताबिक में अभी शादी नहीं कर सकती. हाँ, कंपनी और शादी का क्या संबंद है? शादी के बाद बिजनिस नहीं कर सकते हैं। शादी के बाद भी बिजनिस कर सकती हो। वैसे अपने बिजनिस का टॉन ओवर कितना है? सब्सक्तमोर अच्छे मिले तो महीने के 9-10 ज्लाक्स? मतलब काय रंटिंग tना पैसा है। मुझसे लोग कारेंट पर नहीं ले जाते, जरूरतमन लोग मुझे ही कार में लेकर जाते हैं जरूरतमन लोग? तुम्हें कार में लेकर जाते हैं? मतलब मैं पारो से प्यार में कर रहा था, चंद्रमुखी से कर रहा था गवल यार दादा लबता राम बाभू को किसी ने मारा यह रो रहा है नहीं रहा होगा हुड if मुझे देखकर आखें क्यों मसल रहा है इसलिए मसल रहा हो अब जाओ यहां से पहली बाई आख पड़क रही है तो जरूर तेरा कुछ बुरा होने वाला है देख ले ले न पंडित सुबह सुबह अच्छा किसा मूर खराब करके चले गए मेरा अब तक कोई बखरा नहीं मिल इस्टेंशन को मैं सेह नहीं सकता अब तो पीनाई होगा लगा औरदो प्रफॉड कि हो हाँ यह जाओ तुम्हारा इंतिजार था सार टेबल काहें से मेरे हाथ त्रहे इसलिए मैंने टेबल हटा दिया आज की दारू की पार्टी का परपस कि है से टारू की पार्टी के लि आप महान है सर आप तो किंग हो सर बिल्कुल रॉयल हो सर क्या सर आपकी इतनी तारीफ करने के बाद भी आपकी तरफ से कोई रियक्शन नहीं आ रहा है वो अभी पता चल जाएगा रहा है अभी क्या पता चलने वाला है अहां लगता है कुछ तो गड़ेघर ऑने माली यहां मुझे नीन दार यहां में जाएक आपर तुम्हें लेत chosen नहीं है यह हुश stable क्वादमाट और पॉट्ट से जौब हैं पुछे ऑड़ा आपके मारने से मुझे लग रहा है कि आने वाले वक्त में मैं बहुत ज्यादा पिटने वाला हूँ आपसे मैं पैर मड़ता हूं उसर बताई क्यों मार रहे हैं मुझे बिना वजा मत मारें सार मुझसे क्या गलती हुई है बताईए न दीरे-दीरे तुछे सब समझ में आ जा वो सब नीचे से निकल गई पैंड के लिए हो गई मुझे एक मिनिट दो में पैंड सुखा के आता हूं जाने दीजे न सहर क्या हूं कर रहे हो जाने तो ना अभी अभी तो आप अच्छे थे अच्छनक आपको रोना कहा से आ गया तुनियावले आपको पागल समझेंगे अरे बताइए ना सर मैंने कौन सान्याई किया है घोर पाप धोका दिया मुझे धोका दिया तुमने अच्छा जाने एंजने में मैंने इसको फंसर डाला मैं अपना घर बसारा चाहता था तेरी आपकूस से ताइम वेश्ट हूआ पैसा वेस्ट वेरे सारे कप्रें वेस्ट हों गया है मेरे सारे ड्रीम्स को डाय डाइनामाइट लगागर उडां दिया तुमर तुझे में नहीं जोड़ोंगा तुझे में जान से मारते ह। बाच्चा! बाच्चा था गिया, बाक्टे! अरे अरे यार ये तो कोई मोडल लगती है अभी पटाता हो इसे हाई जानू आज मेरी नाइट शिफ्ट है जानू हम दोपेर में ही मिलें प्लीस मुझे टच मत करो शादी करने वाले को टच करने में क्या बुराई है तुम्हारे लिए तो ये बहुत ही नॉर्मल है ना शादी के बाद हनीमून के लिए कहां चाहेंगे जानू हनीमून तो तुम रोजी म मुझे राम बाबो की बाते माननी ही नहीं चाहिए तो या हुआ जानू है ऐसे प्रेस्मत कीजिए लिफ खराब हो जाएगी आ रही है आ रही है देखे आगी आ स्टॉप है हलो वट इस दिस और मेरे जानू हजार मिल गए वाँ इस माय शर्ट ये लीजिए थेंक्यी जी आ मैंने सिर्फ शर्ट दी है इतनी ओवर एक्टिंग क्यों कर रहे हो यह लगी शर्ट है तो मैं थोड़ा ज़्यादा एक्साइटेड हो गया तुरह हटेंगे आहां पीकुल आए ना वैसे मैं अपनी हेल्प करनेवाई लड़की का नाम जान सकता हूं क्या स्टूपड है स्टूपड क्यों अलो कि मेरा पीछा क्यों कर रहा है अरे वा यह तु मेरी पड़ाओ संद्धे तूझे देखा तो यह जाना सनम् रामबाबू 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 अब यह से हिलना मत वरना जान से मार दूंगा क्या रांबाबू शाम को मिलकर पाटी करें क्या वह रात में आपके करना में देखके शराब पिना मना है ऐसा मैंने खुद के लिए कानून बना लिया है मुझे माव कर दो ठीक है पर मेरे दो काम करने पड़ेंगे कौन से काम पहला जिसने शर्ट दिया उसका मुझे फुल डीटेल चाहिए और दूसरा उस चंद्रमुखी को इस बिल्डिंग से बाहर निकाल दो देखो शर्ट वाली के फूल डीटेल्स तो पता कर लूगा लेकिन उस पारो को इस बिल्डिंग अबेर नहीं न्निकाल सकता है है उपने एपटमेंट में कामीनी साथे भी है इसलिए पहले हैं इस पुछी नहीं कर सकते हैं जोड़ो बात को रांबाबू हमें उससे इस बिल्डिंग से नीकालना ही होगा रां बाबू बताओ हमारा मंग्सद क्या है। इंदर कंश कितना С हालो हाई नमस्कार मेडम कौन है मैं आपका फैन हूँ वाट रॉंग नंबर आप काविया ही है ना हां तो आप बहुत ब्रेट हैंजी बिना जान पहचान के शट उठा कर दिया आपने आजकल की दुनिया में इतने भले लोग मिलते का हैं थैंक्स है है हलो अनन्दपुर से थैंक्स कहने के लिए आपका फैन बोल रहा हूं किसलिए शर्ट देने के लिए थैंक्स और कोई काम है कि तुम्हें हमारे किसी भी काम से आपको थैंक्स बोलना ज्यादा ज़्यादा जरूर है इसलिए कॉल किया तो अज्डरस बताती हूं हाइदर मेरी बात खतम भी नहीं हुई और बीच में फोन काट दिया अब भी बताता हूं हेलो है रवास से आपका प्रशंसक बात कर रहा हूं शर्ट देने के लिए थैंक्स मेडम तुम पागल हो क्या कस्टमर केर वाले बहीं इतना टॉर्चर नहीं करते अगर और कॉल किया आना तो पुलीस कंट गर दूगी हुँ हुँ हु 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 छटे प्लोर से गिरी हुई शर्ट को सही सलामत लोटाने वाली काव्या जी का आर्दिक अभिनतर काव्या जी को मेरा धन्यवाद मेरी शर्ट लोटा कर आपने साबित कर दिया कि आप कितनी अच्छी हो आपका ये एहसान में कैसे चुका हूं स्टूपइड काव्या जी को मेरा धन्यवाद मेरा शर्ट लोटा कर आपने साबित कर दिया कि आप बहुत अच्छी हो आपका ये हैसान में कैसे चुका हूं आपने जो पैसे दिये तो फ्लैक्स और कटाउट पर खर्च हो गए केबल टीवी पर आड़ देने के लिए पैसे निकालिये पैसे निकालिये पैसे पैसे वहां लड़की मेरा वेट करी या तुमसे बाग मिलता हूं अरे सुना तो अरे हां बन कर रहा हूं चुक्चा बैट जब तक बन करूंगा तब तक चिलाती रहेगी क्या है ये अर्ब हाई काव्या बॉर्निंग आयू मैड इतनी चोटी बात के लिए इतनी ओवर आक्टिंग क्यों तुम्हारे लिए वो चोटी बात हो सकती है लेकन मेरे लिए तो वो अब यह सब बंद करोगे या नहीं पसंद नहीं आया क्या आई हेटिट ओय राम बाबु दीदी बूख लगी है दाश रुपए दो ना बाइया चलवक ऐसे तो उसे भीक मांगने की आदत पर जाएगी पता नहीं कब से भूखा होगा इसलिए मैंने पैसे दे दिये वाह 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 क्या बात है एक्सलेंट मुझे मुझे फोन करके सबको बताना होगा मुझे पोस् अब भीक मांगा अब भीक अब जाएगा अब पर शाय थे आप अधिया अब आप अगर पर से कॉल साय ना तो क्या करूं कोई नेया प्लैन बनाना होगा कोई प्लैनि नहीं अरा थे माग मैं यह से रहेगा तुम बहुत ग्रेट हो थांक यू सो मच तुमने मेरी शर्ट वापस कर दी तो बोलो यही कहने आयों ना मैं इस वज़े से आनी आया हूं तो फिर क्यों आया हूं आपका दुबट्टा गिर गया था उसे दिन आया हूं किस ने कहा हूं ये मेरा धुप Bitcoin à अब क्या हुआ यह थोरमति में अच्छा करने का टेश्त आपका ही हो सकता है यह स्कता ही इसने नाम लिखा है फ्लाइट नाम कर लिखा है मेरा नहीं है मेरा नहीं ऐ हैं अपर मैंने आपकी शुर्ट रोटाई थी अपनी ड्रेस नी लोटाएंगे सब्सक्राइब तो हेलो काफ्या बरिस्ता में आजा नहीं नहीं मुझे काम है वह बरिस्ता में तवारों वेट कर रहा हूं आजाओ यडिक्यों के पास टायम क्यों नहीं होता हलो ब्रगा बुला तो लिया आप बात क्यों नहीं कर रहें कॉफी नो थैंक्स क्या कहना है कहो अब यू वाट यस आइव यू आई यू ग्रीजी नहीं मैं सच कह रहा हूं अभी मेरे बार में जानते ही कितना हो तो प्यार में जाने की जुरुत थोड़ी होती है एक दूसरे पर भरोसाई काफी होता है अहां तुम ठीक कह रहे हो पर भरोसा करने के लिए टाइम चाहिए ना तो ले लो ना तुम्हें जितना टाइम चाहिए उतना ले लो लेकिन हम एक डेट फिक्स कर लेतें कौन सी डेट फिक्स करें वैलेंटाइन स्टे तो चला गया मेरा बर्दे भी परसो ही था तुम्हारा बर्दे कब है एप्रिल 28 क्या तुम्हारा बर्दे परसो है मतलब 48 गंटे के अंदर मेरे प्यार का रिजल्ट आने वाला है ओके बरसे मिलते हैं बाई क्यूं बेटा कैसे हो तुम क्या चल रहा है वह सब ठीक है ना हाँ भूआ जी आशब ठीक है वैसे तुम्हारी जॉब सच कैसे चल रही है परसो ही फाइनल इंट्रव्व्यू है इस बाहर तुम्हारे सेटल हो जाओंगा सच में सुपब मुझे तुम्हारे टैलेंट पर पूरा भरोसा है जॉब मिलते ही कॉल करना भूलना मत गुड लैक्ट थैंक्स बॉजी कॉल करूंगा श्री मुझे कॉल करके विश्च करेगा या नहीं सर मैंने शराब बन कर दिया मैं नहीं पीता देखो राम बाबु आज मैं बहुत यच्छे मूड में हूँ और अगर तुने आज नहीं पी तो मेरे दिल में जितने कुश्चन है उन सब के आंसस देने पड़ेंगे सोच ले अरे इतने ओफर किस लिए सर डाली है इसके साथ दो इतना क्यों सोच रही हूं उसे मेसेज ही कर देती हूं अब मानो सर कॉल गल को खाली करवा कर ड्रीम गल को लाइन में लगा दिया लाइन में ने लगाया दिल में रखा है उससे सोचा था में लड़की पड़ा के सटल हो जाऊँगा लेकिन जब से मैं काव्या से मिला हो न तो लगते हैं गाव में जाकर खेती भी करूं तो भी अपनी जिन्दीगी खुशी-खुशी काट सकता हूं वाब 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 आप तो डायलोग बजी भी बहुत अच्छे से कर लेते हैं सर सच कहूं आपको देखकर सिद्ध नारायन नागेश और स्वामी जी की हुआ हुआ है हुआ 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 है हालो श्री कहा हो तुम बाहर हुआ क्या बात है कुछ नहीं हमारे बिल्दिंग के पास जो मंतिर है ना वहां आ सकते हो तुमसे कुछ बात करनी है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है झाल झाल कि आप कि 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 आ कि आपको टाइम मिलके मुझे मिलने का मेरे साथ चलो और्जेंट नहीं आउंगी तुम जाओ यहां से प्लीज मेरे साथ चलो ना जब तुम्हें मेरी कोई फिक्र ही नहीं है तो मैं क्यों आऊ तुम्हारे साथ लडाई मुझसे बाद में कर लेना अभी मेरे साथ चलो कहां ले जा रहे हो मुझे अरे चलो तुम्हां प्लीज तुम्हें नहीं लगता तुम्हें यह कल करना चाहिए था एक बात बताओ कल से तुम मेरे ही बारे में सुछ रही थी ना मतलब 24 गंटे है ना एक इंसान के बारे में इतना सोचने का मतलब है कि तुमने फैसला कर लिया होगा अब मुझे बताओ तुम्हारा फैसला क्या है आप लव यू आप लगारा इंसान कीज़ लगारा भ्स्तर गाओ काफ्या के फ्लैट सी आवाज कैसी? काफ्या के फ्लैट सी आवाज कैसी? प्लीज सत्या, प्लीज सत्या, आगे से कोई गल्ती नहीं होगी, प्रोमिस्ट जब एक बार गल्ती करने का मन करता है, इसलिए यह ट्रीटमेंट दिया है, जब गभी गल्ती करने का कैसी जगता है? इसरे ही किसी काम में कमिटमेंट होना चाहिए, भोखेवाजि नहीं होनी चाहिए, सत्या इसलेर हुसे त्रीटमेंटे रहा है कि अज़िए पर देंकन्विनियंस काव्या मजबूरी में यहां रखना पड़ा एने दुमारा ऐसा नहीं होगा है एनिवेज हाव यू अंकल कॉफी अधिन नहीं बिटा अभी कुछ नहीं चाहिए लेकिन तुम्हारा या रहेना ठीक नहीं है तुम अभी बाहर चली जाओं मैं फोन करूं अध्वा जाना ठीक है तुम यह क्या करें हो अंदर हो क्या रहे है चलो बताती हूं इंसान डर से काबू में रहता है मारने से नहीं मैं जानता हूं तुम्हारे फ्लैट में वो हो क्या रहा था वह बंदा है कौन तुम्हारा क्या वास्ता है उससे उसका नम सत्या है पेरे माबाब को मार कर मुझे अनाथ बना दिया उसने मतलब उसने तुम्हारे माबाब को मार दिया पर क्यों मुझे पाने के लिए वाव वाव तुम्हारे माबाब की स्वागरात का महुरत निकालने वाले पंडित को स्पेशल थैंक्स बोलना पड़ेगा तुम्हें देखकर भी कोई पागल नहों ऐसा हो सकता है क्या चप्पल से मारूंगी प्यार करने वाले से चप्पल मारने की बात करना बत्तमीसी कहल लॉव में है लॉव में जब मेरे मुआ पाप ने शादे के लिए उसने उन्हें लोगिवार दिया है जब बाबाप प्यार को एक्सेप्त नहीं करते तो प्रेमी आधमत्या करते हैं लेकिन अपने प्यार को जिन्दा रखने के लिए मैंने तुम्हारे माबाप को मार दिया उनके लिए रो क्यों रही हो यू शुट फिल है पी तुम्हें अकेला कर दिया तुम्हें अकेला इसलिए किया है था कि तो मेरे बारे में सोचो तभी तो मुझसे प्यार करोगी ऐसा कभी नहीं होगा एक पर मौद से प तुम अपने माबाप के कातल के साथ रहती हो तुम बड़ी हिम्मद वाली हो मौका और उमीद इनसान को हिम्मद दे ही देती है मौका उमीद मेरे ममी पापा के मरने के बाद मेरे रिष्टेदारों ने उस से दर कर मुझे एक कॉल तक नहीं किया से भागी भी थी पर पकड़ी गई आत्मातिया करने के सोची रही थी कि तुम मिल गए प्यार हो गया सब कुछ पर सचानक से हो गया वह सत्या बहुत ही डेंजरस इंसान है अगर उसे हमारे बारे में पथा चला तो वो मेरे मम्मी पापा की तरह तो में भी मारने में जणा भी नहीं उचके जाएगा और मैंने ही चाहती कि ऐसा कुछ हो यहां से कहीं भाग चलते हैं श्री भागना इस प्रॉब्लम का सलूशन नहीं है भागने के बाद भी अगर उसने धुन लिया तो फिर सोचो क्या होगा अगर उसे ये पता लगा कि हम भागे हैं तो फिर वो अपनी पूरी ताकत लगा देगा हमें धोनने के लिए इस तरह भागना बेवकूफी होगी हमें कोई और रास्ता ढूनना होगा इससे बचने के लिए पर वो रास्ता होगा क्या हाँ तुमसे एक बात पुछना तु भूली गया वहाँ वो शूर कैसा था किसी ने सत्या को धोखा देकर पांच करोड हड़ लिये थे उन्हीं पैसों को रेकावर करने के लिए उसे मार रहे थे मतलब वो बास क्रोड रुपए तुम्हारे फ्लैट में ही रखिया राइट हाँ है सुपर्ब बेवी अब तो भागना ही पड़ेगा कैसे तुम सत्या के बारे में सब कुछ दीटेल में बताओ फिर बताता हूं कैसे सत्या माफिया डॉन केपी का राइट हैंड है लेकिन केपी के बेटे छोटू और सत्या की बिलकुल नहीं बनती वो सत्या का आदनी है हमारे लिए काम करने वाले हजारों मिल जाएंगे लेकिन हमारे लिए जान देने के लिए हमेशा तयार रहने वाला एक ही शक्स है और वो है सत्या उससे तुम्हारा जगडा करना अच्छी बात नहीं है बेटा मतलब अब मुझसे ज्यादा इंपोर्टन सत्या है कि राम केपी का लीगल अडवाइजर इसकी बाद मानो कोट का ओडर हो सर क्या हो गया किस हमारे फिवर में नहीं है सर ठीक है मैं देखता हूं केपी उसकी कोई बात नहीं डालता हूं तो जो पैसा तुम्हारे फ्लैट में है वो सत्या का है या फिर केपी का है सत्या और छोटू की नहीं बनती इसलिए कॉंप्रमाइज करवाने केपी आ रहा है केपी जब भी आता है सेफटी के लिए मीटिंग मेरे फ्लैट में होती है ओहो ठीक है अब यह बताओ सत्या के वीक पॉइंट्स क्या है वो होट ड्रिंक करता है लेकिन स्मोक से अलरजी है ऐसा क्यों उसे अस्थमा है इन्हेलर के बिना एक पल भी नहीं रह सकता अहां बस बस बहुत बता दिया आगे मैं समाल लोगा अब हम क्या करने वाले हैं यहां से सुरो वो उन पैसों की टेंशन में रहेंगे और उसका फायदा उठाटे हम निकल लेंगे ओए रामबाबू तुम रात में कहीं मत जाना मुझे अर्जेंट काम है यह शादी के लिए लड़की वाले देखने आ रहे हैं किसमत फुटी लड़की लिए कुछ पैसा भेजो ना हमेशा पैसे ही मांगता रहता है शुटी लड़की पैसा रहता है कर दो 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 कर इन्हेलर नहीं है खत्मों गया है अब क्या होगा गाल में मेरिकल शॉप है लेकर आओ फास्टर गेचेट कि अजब एड़ी खुणा आफ टॉप है अजब एड़गा नुड़े की अजब एड़ी है करे कि प्रबब करे अद मंचे एफ अईो कि कि झाल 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 यह लोग एसे ओगया? काफ्या आपता काई क्यो नहीं? काफ्या नहीं? काफ्या दोग इन्पार्द यग एसे ओगया? काफ्या नहीं? ले आई, तेंक यू क्यू और को रिस। चोटू अकेला आया थाी, क्येपी सरी नहीं है। चोटू आया था। वारकिंघ में देखा था। व्लाईट केने में तो अभी वक्त है। बद्यु नें लेकिन रैड़ बैग लेकर कार में जा जरा था। हाँ मैंने देखा रड़ पैग था रड़ पैग हाँ प्रोब्लम चीफ ट्रिक पैसे चुरा कर मुझे केपी की नजरों में गिराना चाहता है मतलब वो तुम्हें फसाना चाहता है वो मुझे क्या फसाएगा फसाओंगा तो मैं उसे उसे लगता है कि पैसे चुराने से मैं धर कर भाग जाओंगा लेकिन सत्या ढर्णा नहीं डराना चांगता है हलो बेबी वराई डॉइंग नथिंग मुझे बहुत डर लग रहा है श्री क्यों क्या हुआ था पैसे ना मिलने पर यह तरकर भाग जाएगा लेकिन यह तो चोटों को डरा कर पैसे निकल आने की बैत कर रहा कि नेरे तो डॉंड वरी जैसे आमनिये सोचा है वैसा ही होगा तुम चिंता मत करो बी हैपी ओके अगें ओके हुआ है हुआ हा हुआ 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 कि अ कर अ कर दो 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 झाह। ओके गाइस चीर्स बॉटम सब वार्सप्सत्या नथिंग ग्रेट एस उसल विबान को रिकवर किया है पांच करोड मिले हैं पांच करोड है या पांच करोड से ज्यादा है वो तो तुम्हें पता होना चाहिए कोड क्या है कोड की तुम्हें क्या ज़रूरत बिना कोड के बैक कैसे ओपन होगा तुम से हो जाएगा तुम पागल हो गए हो क्या छोटे है कि इस राइट कोड के बिना बैक कैसे ओपन होगा एक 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 शट टाइक चीटिंग सत्या क्या यह वाट इस अपने बेटे से पूछो मेरा बेटा जल्दबाजी करता है पर चोरी नहीं कर सकता बाप को बेटे में बुराई नहीं दिखती लेकिन दुनिया वह देखती है जो सच है क्या सच कैसा सच काम तभी शुरू करो जब अंजाम तक पहुंचा सको कि मारोगे हमें मारोगे कली के आवारक कुत्ते में हमें मारने की हिम्मत आ गई है चल मार कर सिंदा बज जाएगा तू बारना थे तेरे बारे में मुझे पहले से पता था तुछ पर मेरे पापा ब्लाइन पेड करते थे ते तुछ पर मेरे पापा ब्लाइन पेड करते थे अगे लाँ लाँ! अगे लाँ! अगे वो अगेगल! कि अधाद में एक्सपप्प नहीं किया था ना मैं वहीं करता हूं जो कुछ सोच नहीं पाता हां बहुत हाँ हां ठीक है हां पहुंच जाओंगा कहा लेकर जा रही है हुआ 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 है हुआ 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 है यह मोहन फोन क्यों कर रहा है कहीं फ्लेट पे तो नहीं पहुच गया यह फोन क्यों नहीं उठा रहा है हुआ हुआ है हुआ हुआ है कर प्रफॉएघका यहाद तो अटक्र चाम से रहाश हुआ क्योआ हुआ बभलषर्ण तालूर्ण बभल वान वतर अगा यह वदोूआ अब हुआ ड़ा हालो फोन क्यों नहीं उठा रहे थे तुम बॉस आ गए हैं क्या मैं उन्हें का इंतिजार कर रहा हूं और उन्हें निकले तो देर हो चुकी है अब तक तो पहुंच जाने चाहिए थे हो सकता है कि बॉस की कहीं और मेटी को तुम्हारे अलावा वाज किसी और से नहीं मिलने मेरा फोन भी नहीं उठा रहे हैं मेरा भी फोन नहीं उठा रहे हैं अगर आपके उनसे बात हो तो मुझे मैसेज कर दीजिगा हाँ ठीक है अलो काव्या ये गन चलने की आवाज कैसी थी वह तुम्हें काले कर गया था जैसा हमने सूचा था उसका बिल्कुल उल्टा हो रह जाती हूं और वो पैसे लेकर कहीं भाग चलते हैं श्री पॉंदो पॉंदो काव्या तुमने फोन क्यों कर दिया कौन है बे तू किसके साथ मिलकर तुने ये प्लान बनाया है कौन है वो काव्या काव्या कौन है ये तेरा प्यार हां मैं इससे प्यार करती हूं मैं भी तो तुमसे प्यार करता हूं तो तुम भी उसे प्यार नहीं कर सकती थी सीता ने रावर से प्यार किया था ऐसा कभी सुना है के तुमने क्या रहे है तू बोलेगा अब मेरी बास सुनो भाई, अगर लड़की को पढ़ाना है तो सब प्लान करना पड़ता है, फोन दिलाओ, रिचार्ज कराओ, फिल्में दिखाओ, सप्राइस दो, अरे भाई साब, लड़की पढ़ाने लेना बहुत पापण बिलने पड़ते हैं, इतना करने के बाद भी इसे पता होगा, हे, बता, पैसा कहा है, ये बता, हमें कितना मिलेगा, अज किसमत तेरे साथ है, पर पहले ये बता कि पैसा कहा है, हमारा शेर कितना होगा, पैसा कहा है, मुझे नहीं बता, तो तू ऐसे नहीं बताएगा, भाई, एक छुड़ा सा डाउट है, क्या डाउट अब तो प्यार करते ना इससे मेरे लिए प्यार से ज्यादा पैसा है अब मेरे लिए ये बेकार है तुम मुझे नहीं मार सकते क्यों अरे अगर मैंने जुट बुलाओ तो ये टॉर्चर कब तक चलेगा शेट शायद मोहन आ गया है वो हमेशा वक्त पे आता है देखो मोहन के आने तक तुम चुप रहा होगी पैसे दूगा फिप्टी-फिप्टी और इसे छोड़ दूगा बात्रूम में जाकर फ्रेश ह कर दो जाओ कि आए कि आए कि आए क्या हुआ दोर खोलने में इतनी देर क्यों लगा दी बालकनी में था इसलिए देर हो गई काव्या कहां है बात्रूम में है पहुत बार कोशिश की थी कोई फोन ही नहीं लग रहा है कहीं डेविड गैंग ने तो नहीं कुछ कर दिया वहीं तो समझ में नहीं आ रहा है कि चाहे कोई भी काम क्यों नहों आपके पास तो इंफोर्मेशन रहती है ना इसी बात की तो टेंशन है वैसे मुझे बिना बता यह जाते नहीं है कि एपी का फोन है उठाओ ना हालो बास एई तुम मोहन के साथ चले जाओ हम लोग पैसा लेकर चले जाएंगे अगर ज्यादा नाटा किया ना तो बाहर आकर मोहन को सब कुछ बता दूंगी वाट कहां आपको कुछ हुआ तो नहीं ओके ठीक है भाई यहीं हैं मैं फोन करता हूं क्या हुआ एयरपूर्ट से लॉटते समय डिविट गैंग ने अटेक कर दिया मैं जाओंगा तो प्राब्लम हो जाएगी इसलिए आपको बुलाया है ठीक है मैं जाता हूं आंकर शुलता है इस कि आएपको कुछ हुआएए भी आगाया है अधड़ा झाहाँ एपको जाओएखब प्रुपता हुआएएव व्रुब याफश प्रुपता है अभड़ एवर भ्रुपता है अख्यों! अख्यों! शेर! अलो, आंकुल! रैवर, थार्गमाम! एख्यों! चाहिए! अख्यों! अख्यों! एख्यों! जए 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 जँ सथ्याव सथ्याव मारतो कि मुझे मारोगी मौत को मारना मुश्किल है मारो मारो कि यहां बेटी वो कहां है जैसे उसे पता चला आप आ रहे हैं वो यहां से भाग्या अंकल ठीक है उसे तुम्हें देख लूगा पर तुम यहां से चली जाओ और रहां काविया अगर कोई भी बात हो तो मुझे फोन कर देना इस कजी की डेड बोडी का क्या करें बता जाओ अबेश दो गयां से प्राइब प्राइब लुम्हें से खोग्षा अबेश भाओ प्राइब अबेश प्राइब झाल झाल